What's up everyone, welcome back to our beautiful channel. For more related and important videos, please subscribe the channel, click the bell icon and share, comment and like the videos. Let's begin.
Yes people, कैसे हैं आप लोग? होप सो फ्रेंड्स आप लोग बहुत अच्छे रहे होंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं फ्रेंड्स। नाउ फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास का डिस्कशन। और गाइस आज हम लोग बेसिकली टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है लेवल कर्व्स। गाइस देखो, लेवल कर्व को समझने के लिए आप अपने माइंड में एक इमेज बनाइए, that is three D diagram. ठीक है, आप लोगों ने थ्री डी डायग्राम बिल्कुल सुने होंगे, इनफैक्ट देखे भी होंगे। ठीक है, अब जैसे कि अब नए नए टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है तो आपको टू डी के अलावा भी मल्टीपल डायमेंशंस के फिगर्स, इमेजेस दिखने लगे हैं। ठीक है, वो टेक्नोलॉजी के बेसिस पर। अब गाइस अपने माइंड में आप कुछ ऐसी इमेजेस बनाइए जो थ्री डी डायग्राम पर हो। ठीक है, जस्ट एग्जांपल मैं एक बहुत अच्छा सा एग्जांपल दूंगा यहाँ पे, बेल शेप डायग्राम। आपने सुना होगा एक बेल शेप डायग्राम होता है, बेल शेप्ड, वो आपके माइंड में रहा होगा गाइस, वो अपने एक माइंड में इमेज बनाई है। तो गाइस ये तो कंसेप्ट है कि जो इमेज आप बना रहे हो हम सिर्फ उसका नेम लिख सकते हैं, दैट इज थ्री डी, है ना। मैंने बोला three D dimensional, three D, three D, अ, जो है इमेज अपने माइंड में बनाई है। तो गाइस हम सिर्फ उसको लिख सकते हैं, बट हम इसको थ्री डी को हम यहाँ पे नहीं बना सकते इधर। अब हमें से कोई बच्चे बना बताएगा कि सर, अ, थ्री डी के डायग्राम को आप यहाँ पे क्यों नहीं बना सकते? यस गाइस, थ्री डी के डायग्राम को हम यहाँ पे इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि गाइस ये जो हमारे सामने पिक्चर है ये गाइस टू डी है, इसका लेंथ और ब्रेथ सिर्फ दो ही चीजें हैं। कुछ बात समझ में आई आप लोगों को? यानी गाइस ध्यान से समझिएगा, ये थ्री डी और टू डी का ही गेम है। जो लेवल कर्व है गाइस, लेवल कर्व का जो कंसेप्ट है it is based on three D and two D curves. अब आगे बात समझना, देखो बेटा हमारे सामने ऐसे मल्टीपल डायग्राम्स होते हैं जो कंप्यूटराइज्ड बनाए जाते हैं, कंप्यूटराइज्ड ही बन सकते हैं जो थ्री डी के डायग्राम्स होते हैं। ठीक है, अब वो थ्री डी डायग्राम है, लेकिन जस्ट अगर मैं बात करूं थोड़ा पुराने लेवल की, पुराने टाइम की, तो शायद आपको पता होगा कि, अ, अगर हमें, अगर हमें उस इमेज को डायग्रामेटिकली बनाना होता था, पहले कभी की बात करें जब इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी हमारे माइंड में, जब कोई इमेज होती थी थ्री डी इमेज और हम गाइस उस इमेज को किसी को समझाने के लिए बनाते थे, तो गाइस वो हमेशा हम लोग टू डी पे बनाते थे, क्योंकि मतलब एक पेज होता था, ये एक सरफेस होता था, हम टू डी पे बनाते थे। तो गाइस हम टू डी पर उस डायग्राम का, उस थ्री डी डायग्राम का जो कर्व बनाते थे गाइस, उससे हम बोलते हैं लेवल कर्व। कुछ बात समझ में आई गाइस? बेसिक बात है, आराम आराम से समझना। आई रिपीट, थ्री डी डायग्राम का अगर हम टू डी में कन्वर्जन करते हैं तो जो भी पोर्शन हम टू डी में बनाएंगे उन कर्व्स को हम लोग बोलेंगे लेवल कर्व्स। ठीक है बेटा। अच्छा, बात ये आती है कि, अ, लेवल कर्व की इंपॉर्टेंस क्या है और किधर है। देखो बेटा, Economics में तो लेवल कर्व का कंसेप्ट बस इतना सा आ जाता है कि हम लोगों के सामने क्वेश्चन होगा, ठीक है, एंड कुछ हमारे, अ, Economics के प्रेफरेंसेस होंगे, प्रोडक्शन फंक्शंस होंगे, ये Economics के फंक्शंस ही होंगे, तो वहाँ पे हम उनको इस्तेमाल करके बना देंगे, ठीक है, बात वहीं पर ही खत्म हो जाएगी। लेकिन गाइस मैं आपको एक बात बहुत अच्छे से बताना चाहता हूँ कि जो लेवल कर्व का कंसेप्ट है वो गाइज जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है गाइज वो ज्योग्राफी में इस्तेमाल होता है। ज्योग्राफी, ठीक है, आप में से बहुत सारे बच्चों ने ज्योग्राफी पढ़ी होगी शायद, हो सकता है, और बहुत सारे ने नहीं पढ़ी होगी, या फिर आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो आगे चल के जस्ट, अ, एग्जाम्पल यूपीएससी साइड जाना चाहते हैं, ठीक है, जस्ट मान लिया, एग्जाम्पल ले लिया गया, ठीक है, तो गाइस वहाँ पे आपको लेवल कर्व के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ने को मिलेगा। लेवल कर्व बोलो या फिर आप इसको कॉन्टूर बोलो, मुझे आप में से जिन्होंने ज्योग्राफी पढ़ी है गाइस उन्होंने कॉन्टूर वर्ड अच्छे से पढ़ा होगा। अब गाइस देखो हम इसका पहले डिस्कशन करते हैं, मैं पहले गाइस इसका मीनिंग समझाता हूँ, उसके बाद हम लोग गाइस इसके न्यूमेरिकल्स पर आएँगे। बेसिक मीनिंग आप लोग समझ गए। अगर हम लोग डायग्रामेटिकली थ्री डी को टू डी में कन्वर्जन करते हैं तो गाइस उसे हम बोलते हैं लेवल कर्व्स, ठीक है, लेवल कर्व, गॉट इट। यहाँ तक मेरी बात आपको समझ में आ गई अच्छे से, बढ़िया से, बिंदास से। चलिए गाइस नाउ अगर हम लोग लेवल कर्व्स का इकोनॉमिक, Economics में आए तो Economics में Mathematics अभी डिस्कस करेंगे, पहले हम Economics देख लेते हैं। Economics में लेवल कर्व कहाँ कहाँ आ सकता है, जस्ट बहुत बहुत बेसिक लेवल की बात करूँगा। इंडिफरेंस कर्व, आपको पता है जो इंडिफरेंस कर्व्स होते हैं, इंडिफरेंस कर्व्स होते हैं वो यूटिलिटी का, यूटिलिटी के डायग्राम्स नहीं होते, यूटिलिटी के कर्व नहीं होते, वो, वो गाइज लेवल कर्व्स होते हैं। आप बोलोगे कैसे, देखो समझो, जो इंडिफरेंस कर्व होता है, जब हम इंडिफरेंस कर्व का डायग्राम ड्रॉ करना चाहते हैं तो उसके लिए उससे पहले उसकी एक इक्वेशन होती है। तो अगर आपसे कोई बोले कि इक्वेशन ऑफ इंडिफरेंस कर्व, ठीक है, या फिर equation of a utility function, क्योंकि यूटिलिटी फंक्शन से गाइस इंडिफरेंस का डिराइव होता है, तो शायद आप ऐसा बोल सकते हो utility is equals to function of X Y. अब आप खुद सोचो, एक वेरिएबल एक्स, एक वेरिएबल वाई, दो वेरिएबल्स होके और हो गए, और ऑब्वियसली बात है एक्स और वाई के वेरिएशंस होने पर यू में भी चेंजेस आएँगे। तो guys there is a three diagrams, वो sorry three, uh, variables, three variable का मतलब हो गया बेटा थ्री डी। अब ये तो कंसेप्ट क्लियर है ना कि इंडिफरेंस कर्व थ्री डी में बनता है, लेकिन गाइस हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इंडिफरेंस कर्व को टू डी में बनाते हैं और कुछ इस तरीके से। अगर आपको जस्ट याद हो थोड़ा बहुत तो हम इसको कुछ इस तरीके से बनाते हैं, याद आया कुछ? हम कुछ ऐसा बनाते हैं और हम इधर लेते हैं y, इधर लेते हैं x। तो गाइस देखिए ये है तो indifference curve, but this is the level curve of the utility, समझ रहे हो? This is not the curve of utility, it is a level curve of utility. यानी, यानी गाइस ये जो इंडिफरेंस कर्व रहा होगा ना वो एक्चुअल में थ्री डी रहा होगा, समझ रहे हो? ये कुछ गाइस थ्री डी में फ-, का पोर्शन रहा होगा जो guys after that three D वाला कंसेप्ट जो है टू डी में कन्वर्ट, कन्वर्ट किया हमने। तो गाइस क्योंकि गाइस हमारे पास जो डायग्रामेटिकली बनाने की चीज़ होती है गाइस वो टू डायमेंशनल्स होती हैं। अब जस्ट ऐसी चीज़ों को समझो, जस्ट मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ यहाँ पर, जैसे गाइस ये तुम्हारा इकोनॉमिक्स का पोर्शन हो गया, इत-, इत-, इतने, इतने इकोनॉमिक्स काफ़ी है। अब जरा ऐसे सोचो, अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ज्योग्राफी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है ये कंसेप्ट ज्योग्राफी में, अब वो ज्योग्राफी में कैसे इस्तेमाल होता है देखो ऐसा, ऐसा समझिएगा। तो होता ही था बेटा ज्योग्राफी में, जैसे आपको मैं, मैं बता देता हूँ, मैं, मैं बहुत पहले की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब तो गाइस बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, अब तो इनफैक्ट, अ, थ्री डी कर्व क्या फाइव डी कर्व भी दिख जाता है <laughs> है ना। अब तो गाइस, अ, कोई ऐसा भी डायमेंशनल आप ले सकते हो, अब तो, अ, टेक्नोलॉजी बहुत बहुत एडवांस लेवल की है। मैं बात करूँ थोड़ी पुराने टाइम की, ठीक है, पुराने टाइम की, जब, अ, ज्योग्राफी में बेसिकली जब हम लोग, अ, हम लोग के मतलब जो रिसर्चर्स वगैरह होते थे, जब वो एक एरिया से दूसरे एरिया जाते थे तो गाइस वो मान के चलो ऑब्वियस सी बात है, उनको जाने से पहले जो ट्रेनिंग दी जाती थी वो टू डी डायग्राम, अ, वो सॉरी थ्री डी, अ, थ्री डी की फिगर्स में बताई जाती थी ट्रेनिंग के बेसिस पर कि भाई यहाँ पे जाओगे तो ऐसा। अब जैसे एग्जांपल सोचो, कभी आपने अर्थ का, अ, थ्री डी डायग्राम देखा है? ऑब्वियसली बात है, अ, कंप्यूटर पे या फिर वो अलग तरह की इमेजेस होती हैं जो उस तरीके से बना देते हैं कि वो थ्री डी, अ, थ्री डी दिखती हैं, ठीक है। वो समझाने के लिए या टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके थ्री डी फिगर्स हमें दिखाई जाती है अर्थ की एग्जाम्पल, ठीक है। अर्थ आपने देखा, देखा थ्री डी में, लेकिन गाइस जब हमें अर्थ का डायग्राम, अर्थ का मान के चलो टू डी डायग्राम दे दिया जाए, टू डी मतलब जो हमें ग्राफ वगैरह दे देते हैं, ठीक है, जिसमें हमारे, अ, ग्राफ में हमारे अर्थ की इमेजेस होती थी, तो वो गाइस वो कैसी होती थी, सर्कल में, समझ रहे हो। टू डी थ्री डी में दिखाई थी इन्होंने, थ्री डी में दिखाई थी मैं स्फेयर फॉर्म में, और हमें जब टू डी में दिखाई तो कैसे दिखाई, सर्कल फॉर्म में। तो आप खुद सोचो कि जो थ्री डी वाला स्फेयर था वो टू डी में आकर सर्कल बन गया। बात समझ में आई मेरी बात आपको गाइस? एंड गाइस आप इंडिया का ग्राफ देखते हो तो वो भी आपको दिखता होगा भाई, ठीक है, ये बिल्कुल प्लेन है। क्या वो बिल्कुल प्लेन है? नहीं ना, मैं वही चीज़ आपसे बोल रहा हूँ। तो गाइस होता क्या था कि पहले ज्योग्राफी वगैरह की बात कर रहा हूँ मैं, पहले जो इमेज दिखाई जाती थी थ्री डी में, वो जब वो उस पर रिसर्च अप्लाई करने जाते थे, उस चीज़ को सर्च करने जाते थे, रिसर्च करने जाते थे, तो गाइस उनको ये बताया जाता था कि आप जब वहाँ पर जाओगे तो आपको कुछ टू डी में इस तरह की फॉर्म दिखेगी। तो वो अपने पास जो, अ, इमेजेस होती थी, अ, ठीक है, पेजेस होते थे, उनके थ्रू ये कंफर्म कर लिया करते थे कि वो टू डी की फिगर थ्री डी में ऐसी दिखती है। समझ रहे हो मेरी बात को गाइस? जस्ट बहुत बेसिक लेवल पे समझिएगा इन सब चीज़ों को कि हमारे पास अब जैसे छोटा एग्जांपल और मैं आपको बताऊं कि आपने, आपने वो देखा होगा, अ, पुरानी फिल्मों में जब वो खजाना ढूंढने जाते थे वो लोग, समझ रहे हो, जो खजाना ढूंढने जाते थे तो उनके पास जो नक्शा होता था, नक्शा, याद है कुछ नक्शा उस एरिया का, तो वो गाइस टू डी में होता था। क्या वो थ्री डी में होता था? नहीं, वो टू डी में होता था। वो टू डी के कर्व को कब, जैसे भी बनाते थे वो ऐसे सिंपल लेवल पे बनाते करते थे, जिससे कि उनको फ्रेमिंग दिख जाती थी कि हाँ भाई वो टू डी वाली चीज थ्री डी में कैसे दिखेगी। इवन गाइस आज भी, आज भी अगर आप किसी भी, अ, जैसे आर्किटेक्चर है, अगर आप उससे नक्शा मांगोगे तो वो आपको टू डी में देगा, मतलब आपको, लेकिन वो उसकी इमेज थ्री डी में बना रहा होगा अपने पास। अगर आप आ-, आज भी गाइस आप, आप अपने घर का नक्शा उठा के देखोगे, इनफैक्ट अगर हिम्मत हो अपने पेरेंट्स से मांगने के घर का नक्शा, तो अ, मांग के देखना, आपको पता लगेगा कि उसके अंदर टू डी फिगर्स बनी हुई है। लेकिन क्या आपका घर टू डी में है? नहीं, आपका घर, आपका घर तो गाइस मल्टीपल डायमेंशंस में है। मेरी बात समझ में आ गई गाइस आप लोगों को यहाँ पर? तो गाइस बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे आपको ये सब चीज़ें बतानी थी, ठीक है। अब, अ, जस्ट डायग्रामेटिकली पहले ए-, एक काम करते हैं गाइस, एक काम करते हैं हम लोग गाइस यहाँ पे एक थोड़ी सी स्टेटमेंट लिख लेते हैं, थोड़ा सा थ्योरेटिकल स्टेटमेंट लिख लेते हैं, उसके बाद गाइस मैं आपसे यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल डिस्कशन करूंगा। तो गाइस लिखिएगा यहाँ पर, लिखना गाइस यहाँ पर लेवल कर्व की थोड़ी सी explanation, that is if this surface, if this surface z is equals to fxy is cut by the horizontal plane, by the horizontal plane, hor-, horizontal plane, then all the points, then all the points on the intersection represent as z is equals to fxy is equals to k. Clear? Z is equals to fxy is equals to k. अब देखो समझना, यहाँ पे मैं आपको जस्ट बता देता हूँ, जस्ट मान लो, जस्ट मान लो कि मेरे पास एक ये थ्री डी गाइस, इसको थोड़ा थ्री डी एज्यूम करना। अभी मैं इसका गाइस आपको इसका थ्री डी इमेज भी दिखाऊंगा, आप इसको एक थ्री डी इमेज मान के चलो, ठीक है। अब मैंने क्या करा, इसमें से मैंने एक सरफेस लिया, आपने देखा वो सरफेस यानी, अ, कार्ड्स होते हैं, ठीक है, जैसे एटीएम कार्ड होते हैं, एक सरफेस की तरह है वो। अब थ्री डी इमेज है, ठीक, ठीक है। अब उसको ऐसे शाये से फेंको और वो मान लो ऐसे इसको काट गया, यहाँ से काट गया, यहाँ से काट गया, या फिर इधर से भी काट गया। मुझे एक बार बताओ, अब ये थ्री डी डायग्राम को जब हमने कट किया, वो तो लिखा है दस, uh, if this surface this is cut by the horizontal plane. अब तो हॉरिजॉन्टल प्लेन से अगर वो कट करते हैं, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल प्लेन, आप, आप ब्लेड मान लो, चलो ब्लेड मान लो, ठीक है। अब ब्लेड, ब्लेड ऑब्वियसली पता है कट के, कट करते हुए टाइम का वो हॉरिजॉन्टल की फॉर्म में होगा। तो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे इनिशियल बेसिस पे क्या आएगा, एक पॉइंट, अब इस पॉइंट को आप बेसिकली यहाँ बना दोगे। So this is the, this is the point which represent के भाई वो फंक्शन जो एक्स वाई का फंक्शन है, लेकिन वो कट कर दिया गया है। अब मान लो फिर आपने ये, ये करा, आप सोचो जब आप इसको कट करोगे, या आप खुद सोचे जब आप एक बेल शेप डायग्राम को कट करोगे, आपके सामने एक बेल होती है, बे, बेल उसे ना, वो, वो देखना आपने बेल इस टाइप की होती है बेल, ठीक है। जब उसको कट करोगे, करोगे तो गाइस वो सरफेस जो आएगा गाइस वो सर्कल की फॉर्म में आएगा। ऑब्वियसली बात है, गलत तो नहीं कह रहा मैं, सर्कल के फॉर्म में आएगा, लेकिन हाँ वो किस, किस रेडियस का आएगा वो डिपेंड करता है कि आपने कितने, अ, कितना डिस्टेंस लेके उसको कट किया है। अब ऐसे ही कट करते जाओ, ऐसे ही कट करते जाओ तो गाइस वो सर्कल आपका बढ़ता जाएगा एंड बढ़ता जाएगा एंड बढ़ता जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को गाइस? ये तो ये आपका सर्कल बेसिकली बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा एंड बढ़ता ही जाएगा। क्लियर गाइस? अब देखो सीधी सी बात है, अब यहाँ पे जैसे कि हमने अलग ये यहाँ से वैल्यू उठा उठा के यहाँ रख रहे हैं, तो इसे हम कहते हैं प्रोजेक्ट कर देना। क्या कहते हैं बच्चा हम इसे? हम इसे कहते हैं कि भाई हमने अपने डायग्राम को यहाँ पे प्रोजेक्ट कर दिया, यानी projection. Clear guys? Guys one by one चीजों को समझेगा, आपको इतनी बेसिक बात सही में आ गई तो गाइस स्टेप बाय स्टेप कि हमारे पास में थ्री डी डायग्राम है, हमें उस थ्री डी डायग्राम को टू डी में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या कर रहे हैं उस, उसको एक किसी हॉरिजॉन्टल प्लेन से कट करते जा रहे हैं और हम अपना गाइस यहाँ पे उसको टू डी में कन्वर्ट करते जा रहे हैं। This is the three D diagram and this is basically two D diagram. ध्यान रखना थ्री डी टू डी में यही फर्क होता है। अभी गाइस हम इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी देखेंगे, वेट गाइस, ठीक है। अब गाइस इसका थोड़े से स्टेटमेंट और लिखते जाइएगा, लेकिन ना guys the production, uh, projection, projection of a intersection, intersection onto xy plane, xy plane, समझ रहे हो? xy plane हम कौन सी बात कर रहे हैं? टू डी डायग्राम्स की बात कर रहे हैं। Is called, is called level curve, level curve of height k, ठीक है, ऑफ हाइट के। तो गाइस ये के क्या है? के गाइस ये चीज है, जैसे आपको देखा ना आपने ये जो गैप है, ये वाला गैप, ये वाला, ये गैप, ये, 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 मतलब जिस भी गैप से आप कट करते जा, करते जा रहे हो, ठीक है। और गाइस यही गैप फिर इसको ये, ये रिप्रेजेंट करेगा, तो ये कितना है, ये कितना है, ये कितना है और ये कितना है, समझ रहे हो? ये जो गैप होगा वो इस सर्कल को डिटरमाइन करेगा कि हमारा सर्कल कितने हाइट से वेरी कर रहा है। और गाइस यहाँ पे प्रोजेक्शन का मतलब यही है कि आप यहाँ से चीज़ों को कट करते जाओ और यहाँ प्लॉट करते जाओ एक एक करके, ठीक है बेटा। नाउ गाइस अब ए-, एक, एक, एक दो लाइन और लिख लो यहाँ पे, that is the set of, the set of all, the set of all curve, all level curves, Z is equals to fxy is called is called contour plot of f, contour plot of f. Got it? The set of all level curves z is equals to fxy is called contour plot of f. Clear guys? तो गाइस बेसिक लेवल पे अगर हम इसकी बात करते हैं तो गाइस हमारा यहाँ पे लेवल कर्व का कंसेप्ट तो पूरा हो गया, लेकिन गाइस बस आप अपने माइंड में बस ये चीज़ रखिएगा कि लेवल कर्व का बेसिक मीनिंग इतना सही होता है कि हम थ्री डी डायग्राम्स का, अ, टू डी में कन्वर्जन कर रहे हैं, ठीक है। थ्री डी का हम टू डी में कन्वर्जन कर रहे हैं, बस उसे हम लोग लेवल कर्व्स बोलते हैं। गाइस, अ, मैं, मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक क्वेश्चन ले लेता हूँ पहले, सबसे पहले कहते हैं मैं क्वेश्चन ले लेता हूँ और गाइस वो क्वेश्चन आपको पहले मैं समझा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको इसका गाइस एक थ्री डी फिगर भी दिखाऊंगा। मैंने कुछ ट्राई किया आप लोगों के लिए कि आपको थोड़ा सा थ्री डी फॉर्म में भी समझा दूँ, just I am trying something new guys, ठीक है। तो गाइस देखेंगे, फिलहाल एक छोटा सा क्वेश्चन समझ लीजिएगा अब यहाँ पर, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग इधर, that is find the set of, find the set of, find the set of level curves, level curves for each, for each of the following, of the following functions, of the following functions, जिसमें z is equals to दे रखा है जी उन्होंने हमें fx y, ठीक है, जस्ट वो दे रखा है उन्होंने हमें, जो गाइस k के बराबर भी है, जस्ट पहले इसको लिख देता हूँ, चलो एग्जांपल करते हैं, k के बराबर रख दिया हमने उसको, और यहाँ पे मैं आपको एफ एक्स वाई बता देता हूँ, f x y is equals to x square plus y square, जो कि गाइस किसके बराबर है, k के, ठीक है। नाउ गाइस अब देखो समझना, मैं यहाँ पे इसको सोल्यूशन भी कर देता हूँ, एक काम करते हैं यहीं से लिख लेते हैं हम इसको सोल्यूशन में, बेसिक लेवल के बाद लिख लेते हैं level curve, level curve of height, Level curve of height k has the equation fx y is equals to k, fx y is equals to k, जिसे आप कह सकते हो बेसिकली ये x square plus y square is equals to k, ठीक है। अब, अब देखो गाइस, देखो अब मुझे जस्ट एक छोटी सी बात बता दो, जस्ट मेरा आपसे छोटा सा क्वेश्चन भी है कि माना ये गाइस इक्वेशन हमारी थ्री डी है, ठीक है, अ, मतलब अगर हम थ्री डायमेंशनल की बात करते हैं तो ऑब्वियसली बात है गाइस थ्री डी दिख रही है क्योंकि x square plus y square and which is also equals to z. अगर आप यहाँ पे देखें इधर that is also equals to z, तो गाइस ये थ्री डी फिगर्स हो गई, एक्स वाई और जेड तीन, तीन फिगर्स हो गए हमारे सामने। But the point is that हमें थ्री डी का टू डी में कन्वर्जन करना है, इस थ्री डी का टू डी में कन्वर्जन करना है। अगर ध्यान रखना जेड यहाँ पे, अ, के, सॉरी, के यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, के यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। के is basically what, के इज गाइस जेड। आप इसको के को चाहो तो जेड भी कह सकते हो गाइस, कोई इशू नहीं है। अभी जस्ट हम जैसे भी फिगर की बात करेंगे तो वहां पे जो के है वो जेड है, समझ रहे हो। फिर कांस्टेंट ले लेना ना सब चीजों को, जेड का फिर कांस्टेंट ले लेना, जैसे के को आप कांस्टेंट लोगे यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर ना के की वैल्यूज वेरी करेंगी, के या जेड इनकी वैल्यूज वेरी करेंगी, क्योंकि क्या जैसे, जैसे जैसे मान के चलो this is the equation of a circle in two D diagram, लेकिन, लेकिन अगर के की वैल्यू, अब देखो समझना, अगर मैं के की वैल्यू वेरी करता हूँ, जैसे कि आपको पता होगा मैंने यहाँ पे बताया था ये वाला डायग्राम, ये याद है, ये यही सेम है, ये कह दिया इसकी इक्वेशन मान लो, ठीक है। अब ये के जो है ये ये तो डिस्टेंस है के, ये जो डिस्टेंस है या फिर ये जो गैप है, ये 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 ये, समझ रहे हो, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये ये या ये, ये क्या के ही तो है जिस हिसाब से के डिफरेंस हो रहे हैं, तो के जिस हिसाब से चेंज होगा अगर उसी, उसी हिसाब से इसका कॉन्टूर पॉइंट बनेगा। अगर इसे हम कॉन्टूर पॉइंट बोलते हैं, प्रोजेक्शन बोलते हैं। मान लो केस नंबर वन में आपने के को बोला जीरो, जस्ट एग्जाम्पल। अब अगर के को आपने जीरो बोला तो x square plus y square बन गया zero. So this is what, this is guys, this is the equation of a circle, that is point circle. Why? क्योंकि गाइस एक ऐसा सर्कल है जिसका रेडियस क्या है, zero. Got it? Better got it guys. I repeat, this is the circle whose radius is zero. तो it's guys, uh, a point circle, this is known as point circle. आप कह सकते हो this is equation of point circle. Got it? This is the equation of point circle. Now guys, अब, अब जैसे एग्जांपल अब आप ये मान के चलो हमने यहाँ पे, हमने यहाँ पे, अ, सबसे पहले के को जरूर रखा तो हमने यहाँ पे पॉइंट सर्कल बना दिया, पॉइंट।
ठीक है, पॉइंट हो गया। चलो जी, अब हम ले लिया जी दूसरा example, case number two. Case number two में हमने के को लिया वन, तो x square plus y square is equal to one, तो गाइस रेडियस कितना हो गया वन। तो ऑब्वियसली बात है डायग्राम थोड़ा सा कैसा बनेगा, ये इसको ऐसे बना लेते हैं ना, इसके ऊपर वन, ठीक है। उसके बाद में case number two, case number two में हमने के को ले लिया दो, के को ले लिया। अब गाइस यहाँ पे ना रेडियस नहीं बोलेंगे, वो तो मैंने आपको समझाने के लिए रेडियस बोल दिया, हम यहाँ पे के बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि गाइस हम ये जो ये, ये रेडियस शो नहीं कर रहा है, ये वो डिस्टेंस शो कर रहा है, क्योंकि गाइस इसका स्क्वायर है। गाइस ये जो के है ये डिस्टेंस शो कर रहा है, अगर आपको याद भी हो तो this is basically use for the distance formula, समझ रहे हो। हाँ, सेंटर ओरिजिन अगर आप, अ, इक्वेशन ऑफ सर्कल की बात कर रहे हो, गॉट इट। अब आपने ये रखा तो यहाँ पे मान लो x square plus y square is equals to two, उस हिसाब से अगर आप इसका डायग्राम बनाओगे तो ये थोड़ा सा ऐसा बन जाना चाहिए, तो बनता नहीं ना डायग्राम। अब ठीक है, अरे हाँ अब ठीक है। ऐसे क्या है, आप मल्टीपल केसेस बनाते जाओ, मल्टीपल केसेस बनाते जाओ, कोई, कोई लिमिट नहीं है, केस को बढ़ाते जाओ। केस थ्री आपने के को मान लो कि अच्छा केस टू, ये थ्री था, ये फोर है, आप वैल्यूज गाइस बढ़ाते जाओ तीन चार पाँच छः, तो आपको एक चीज़ आइडिया लगता जाएगा कि ये डायग्राम है कुछ ऐसा, ये ऐसा होता जाएगा डायग्राम, ये समझ रहे हो, ये डायग्राम कुछ इस फॉर्म में होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। और ये गाइस कब तक बढ़ेगा, जब इसका फाइनल डायग्राम खत्म नहीं हो जाएगा। तो guys this is the level curve, this is known as level curve. अभी क्वेश्चन निकल के आता है कि sir what about the main three D diagram. अब गाइस अब इमेजिनेशन है, इमेजिनेशन है तो सोचो कि अगर कोई ऐसा थ्री डी कर्व था जो टू डी में कन्वर्ट होता जा रहा है, तो और सॉरी थ्री डी कर्व जो टू डी में कन्वर्ट हुआ है और वो सर्कल फॉर्म में कन्वर्ट होता जा रहा है, तो थ्री डी की वो फिगर बताओ जो सर्कल होती है टू डी की फॉर्म में। Yes guys, cone, this is cone. अब खुद सोचो, ये आपका, अ, कॉनिकल फिगर है थ्री डी में, आपको याद होगा आप टेंथ में पढ़ते थे वॉल्यूम वगैरह चीजें पढ़ते थे, तो इसके तो गाइस ये कोन है। जब आप कोन को, अ, कॉनिकल फिगर को टू डी में लेकर आओगे, आओगे तो गाइस सबसे पहले पॉइंट जो होता है उसका पॉइंट, वो ऑब्वियसली बात है पॉइंट हो गया, फिर जैसा जैसा आप उसको, अ, कट करते जाओगे तो वो, वो गाइस सर्कल, सर्कल का फॉर्म बनाता जाएगा, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, छोटा सा एग्जांपल, वो जब किसी का बर्थडे होता है तो बर्थडे में बर्थडे कैप होती है, कैप होती है, सब पहने हुए होते हैं, तो कोन की तरह होती है वो, है ना। एंड जब, जब वो शॉप पे रखी हुई होती है तो क्या वो अलग-अलग रखी हुई होती है? नहीं, वो एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखी हुई होती है। जस्ट वही इमेजिनेशन लिया हो, अब वो जस्ट एग्जांपल में दे रहा हूँ, एक के ऊपर आप एक हटा दो, वो जितना गैप आता जा रहा है एक के ऊपर एक के ऊपर एक, तो उसकी हाइट बढ़ती जाती है। तो गाइस वो जितना गैप आ रहा है उतने गैप को आप इस स्फीयर में, उसमें सरफेस में कट करते जाओ, कट करते जाओ। गाइस उसको आप जब देखोगे तो गाइस वो आपका सर्कल फॉर्म में होगा, उसका जो सरफेस जो है कंसेप्ट है। क्लियर गाइस, मेरी यहाँ तक की बात आपको अच्छे से समझ में आ गई। तो गाइस ये एक छोटा सा मैंने क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया था, ठीक है। अब गाइस अब मैं ये ट्राई कर रहा हूँ, अब आपसे एक मैं एक पिक्चर दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, इसका टू डी और थ्री डी, और गाइस मैं वहाँ पर थोड़ा सा बहुत आपको चीज़ें सिखाऊंगा। एक सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, और गाइस आपको टू डी और टू डी और थ्री डी कंसेप्ट दिखाऊंगा वहाँ पर सिर्फ समझाने के लिए, ठीक है गाइस, समझिएगा बहुत ज़्यादा ध्यान से। गाइस मैं दिखा रहा हूँ आपको। सो फ्रेंड देखना इधर या, तो जैसा कि आपके सामने बेटा ये पिक्चर आई है, ठीक है जी, तो तो ज़रा ध्यान से देखना बेटा इस पर। तो मैंने एक साइड बेटा क्या किया है, टू डी बनाई है इधर, एक साइड बेटा two D sorry three D picture है इधर गाइज, जो मैं आपको येलो से अभी दिखा रहा हूँ, थ्री डी पिक्चर है गाइज। इसमें क्या है, it is a bell shape picture, bell shape diagram. और अगर आपका ध्यान अगर इधर गया हो, इधर भी आया हो गाइज, तो इधर आपको इक्वेशन दिख जाएगी, that is F X is equals to four minus का x square minus y square, समझ रहे हो। This is guys same equation of a circle, ठीक है। आ, मतलब अगर इसको हम टू डी में फॉर्म करें, अदरवाइज गाइस ये हमारा बेल शेप्ड डायग्राम है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये जो ऑरेंज कलर का मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, ये जो अ, अ, ये जो अल्लाह आपका गाइस ये जो और आपका लाइट ऑरेंज है guys, this is the diagram. ये जो है गाइस ये सरफेस है, ये मान लो एक तरह का ब्लेड है, मैंने इसको इससे कट कर दिया है। अब जब हम इसको कट करेंगे तो गाइस देखिए, तो जो वो फोर इज इक्वल टू था गाइस वो जेड है। अब देखो यहाँ पर समझना, ये जो जेड वाली वैल्यू थी इधर, दैट इज या इधर गाइस, ये जो जेड वाली वैल्यू थी गाइस, ये जेड, अ, जैसे कि के गाइस ये सेम चीज आपकी के के बराबर है, z is equals to k equation के अंदर। तो गाइस अगर आप बेसिकली के को या जेड को वेरी करोगे, बदलते जाओगे, जैसे कि आपको पता होगा मैंने अभी बताते हुए आपको के को जीरो भी रखा, वन भी रखा, टू भी रखा, थ्री भी रखा, तो आपका डायग्राम चेंज हो रहा था, सर्कल वाला टू डी डायग्राम चेंज हो रहा था, लेवल कर्व चेंज हो रहा था। वैसे गाइस यहाँ पर जैसे जैसे आप जेड को चेंज करते जाओगे तो गाइस वैसे आपका थ्री डी डायग्राम, पता है क्या होगा इससे, ये जो ये जो है ना आपका ये वाला जो डायग्राम है, ये ये वाली इमेज जो है, ये जो सरफेस है, ये ऊपर नीचे होगा। जितना ज्यादा आप जेड की वैल्यू को वेरिएशन, वेरिएशन लाते जाओगे, बदलते जाओगे, तो गाइस ये भी अपना प्लेस बदलता जाएगा। एक, एक टाइम ऐसा आएगा जो बिल्कुल ये ओरिजिन वाला पॉइंट ले आएगा, that is point of a circle, मतलब सर, अ, सर, आपकी equation of a point circle, point circle की इक्वेशन आ जाएगी। एंड गाइस करते करते जब नीचे जाएगा तो ये मैक्सिमम सबसे बड़ा वाला सर्कल बनेगा, ठीक है, ठीक है गाइस। तो जरा इस चीज को ध्यान से देखिएगा, ये हम बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए, वो डिपेंड करता है जैसे जैसे गाइस हम इसको चेंज करते जा रहे हैं, आप देखिए ये सर्कल चेंज होता जा रहा है, देख रहे हो आप लोग इसको, जैसे जैसे हम लोग थ्री डी फिगर में जेड चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे गाइस आपका लेवल कर्व वाला सर्कल भी गाइस चेंज होता जा रहा है। होप सो गाइस मेरी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। क्लियर गाइस? गाइस देखो ये लेवल कर्व है, यहाँ पे मैंने बेसिकली एक छोटा सा एग्जांपल, एक एग्जांपल लिया है, ठीक है।
यहाँ पे मैंने गाइस एक, एक ही एग्जांपल लिया, एक एग्जांपल से मैंने ज़्यादा आगे बात नहीं करी है, ठीक है जी। नाउ अब गाइस आगे समझना, अगर मैं यहाँ बता देता हूँ आपको, आ, या इधर, अब जैसे मैं यहाँ पे अगर और एग्जांपल लेता चलूँ, जैसे कि ये, ये तो चलो z वाली चीज़ थी, z को मैं चेंज करता जाऊंगा सर्कल बदलता जाएगा। अब अगर मैं एग्जाम्पल बदलता चलूँ, आप देखिए एक, एक, एक एग्जाम्पल ये हो गया, मतलब एक एग्जाम्पल I think इधर आएगा, या एक एग्जाम्पल ये है, एक, एक एग्जाम्पल आपका ये है कि z is equals to y square minus x square, ये थ्री डी फिगर ऐसी बनेगी और टू डी फिगर का ऐसी बनेगी इसकी, ठीक है। एंड एक एग्जांपल और ले लेता हूँ मैं, तो गाइस ये है z is equals to sine three x plus का साइन वाई, समझ रहे हो, साइन थ्री एक्स प्लस का साइन वाई। तो गाइस उसी अकॉर्डिंग आप देखिए आपका थ्री डी में पिक्चर ऐसी बनेगी, लेकिन टू डी में गाइस लेवल कर्व आपको कुछ इस तरीके से बनेगा, समझ रहे हो। एंड आप जस्ट वही वाली चीज़ है गाइस, आप यहाँ पे चाहो तो जेड, आप चाहो तो गाइस यहाँ पे जेड वगैरह को चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैं जेड बदलते जाऊंगा तो गाइस हमारा टू डी डायग्राम भी चेंज होता जाएगा यहाँ पर। गाइस ये सारा गेम जेड का है, जेड या फिर जो इक्वेशन जिसके बराबर होती है के के, उसका गेम है सारा का सारा। और एक एग्जाम्पल लिया हमने z is equals to x square, f x y equals to x square, तो गाइस वो एक्स स्क्वायर थ्री डी में ऐसा दिखेगा, ठीक है, एंड टू डी में गाइस वो कुछ इस, इस तरीके से दिखेगा। और, और अगर हम लोग एग्जाम्पल लेके चलें, जैसे यहाँ पर चीज़ें बदलते जाएं, वन अपॉन में वन अपॉन में x square plus y square, three D diagram guys कुछ इसके ऐसे दिखेंगे और टू डी डायग्राम ये सब, ये सब डायग्राम मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, ये सब चीज़ें गाइस बस आपके माइंड में एक आइडिया बैठ जाए कि भाई ऐसी चीज़ें होती हैं हमारे सामने, ठीक है गाइस। क्लियर, मेरी यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई। और एक, एक, एक और एग्जांपल ले लिया, अब देखिए कितना अजीब सा, अजीब सा डायग्राम है थ्री डी में और टू डी में गाइस स्टेप का ये डायग्राम है, ठीक है गाइस। सारा गेम जैसे मैंने आपको बताया जेड का ही गेम है यहाँ पर, क्लियर गाइस। नाउ तो सो हमने गाइस यहाँ पे थ्री डी टू डी वाला कंसेप्ट भी एक बार देख लिया, ठीक है। होप सो गाइस मेरी आपको यहाँ पे बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब गाइस मैं ये ट्राई करता हूँ कि जैसे मैंने आपसे एक एग्जांपल डिस्कस किया, अब गाइस कुछ एक दो क्वेश्चन और मैं डिस्कस कर लेता हूँ आप लोगों से, गाइस आपको थोड़ी सी हेल्प मिल जाएगी और गाइस हमारा यहाँ पे लेवल कर्व का कंसेप्ट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो अब जरा एक क्वेश्चन और देख लो, दैट इज एफ एक्स वाई जो कि हमारा जेड के बराबर है, ठीक है। एफ एक्स वाई गाइस जो हमारा ये जेड के बराबर है, तो दैट इज टू माइनस का x minus y, that is level curve, level curve of height k has the equation. अब देखो समझना, हमें इसका वही कंसेप्ट सॉल्व करना है जो मैंने अभी अभी आपको यहाँ बताया था, ये वाला, that is find the set of all level curves, समझ रहे हो। अब गाइस मैं इसमें बस इक्वेशंस लेता जाऊंगा एंड गाइस ये इक्वेशन है एंड गाइस ये सोल्यूशन है जो मैं अभी लिख रहा था, इसको मैं दूसरे कलर से लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ज़रा समझिएगा, दिस इज मान लीजिए लेवल कर्व Level curve of height of height k has the equation has the equation fx y is equals to k। And जैसा कि कहते आप बहुत बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारी एफ एक्स वाई इक्वेशन जो है वो टू माइनस का एक्स माइनस वाई है, which is is equals to k। यानी आप चाहो तो इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हो, एक्स प्लस का y is equals to two minus का के। क्लियर? कुछ इस तरीके से लिख सकते हो। अच्छा एक, एक बात बताओ, ये, ये जैसा कि आपको पता है कि ये हमारा डायग्राम थ्री डी में है, जस्ट ऑब्वियसली बात है z is equals to two minus x minus y, तो x भी आ गया, y भी आ गया, z भी आ गया। तो गाइस ये नॉर्मली तो थ्री डी कर्व है, ठीक है। और गाइस हम इसका जब टू डी बनाना चाहते हो तो आप समझ सकते हैं हम इसका लेवल कर्व बना रहे हैं, ठीक है। तो गाइस वही चीज़ है, ये यहाँ पे जो डिस्टेंस आएगा that is the value of k। Obviously बात है यहाँ पे गाइस के की वैल्यू बताएंगे हम लोग, थ्री डी में के का ही डिस्टेंस था जो मैंने आपको वहां समझा दिया था। तो गाइस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे के की वैल्यूज है, लेकिन मैं उससे पहले आपसे जस्ट ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन को आप लोग क्या बोलोगे, क्या आपको क्या लग रहा है कि इक्वेशन किसकी इक्वेशन है, क्या माइंड में आ रहा है आपको गाइस? हाँ जी guys, guys this is the equation of a line, ठीक है, this is the equation of line, या फिर आप इसको कह सकते हो this is the family of line. Guys obviously बात है हमारे डायग्राम्स की फैमिलीज होती हैं, तो गाइस ये फैमिली ऑफ लाइन है। अच्छा इसका स्लोप कोई पूछे आपसे, स्लोप इज माइनस का वन, ऑब्वियसली बात है divide by d x, got it. Now guys अब गाइस यहाँ पर सारा गेम किस चीज़ का, यहाँ पे गेम है सारा के की वैल्यू का। जैसे कि आपको पता है के की वैल्यू से हमारा डायग्राम चेंज हो रहा है, तो गाइस यहाँ पे के की वैल्यू हम लोग रखेंगे तो वही मल्टीपल एग्जांपल ले लेते हैं। म-, मान लो केस नंबर वन लिया हमने, के को रखा हमने एग्जाम्पल दो, जब के को हमने दो रखा तो x प्लस का y is equal to आ गया जीरो, क्योंकि two minus two that is zero, यानी x is equal to minus का y। कुछ बात समझ में आ गई? अभी तक एक बार बताओ, अगर मैं इसका डायग्राम यहाँ बनाता हूँ, जस्ट एग्जांपल आप सोचो, अगर मैं इसका डायग्राम इधर बनाने का ट्राई करता हूँ तो वो किस टाइप से बनेगा गाइस, वो क्या बनेगा? आ, शायद आपको पता होगा y is equal to minus का x, तो शायद वो यहाँ से कहीं बनेगा ऐसा, this is y is equals to minus का x। इजी सी बात है ना guys, this is the y, this is x, तो गाइस टू डी में ये ऐसे बनेगा, ठीक है गाइस ये वाला। लेकिन अगर मैं बात करूं आपसे केस नंबर टू की, के रख लिया हमने, अ, मान लो वन, तो आ गई है x प्लस का y is equals to one, ठीक है, x प्लस का y is equals to one, यानी कुछ ऐसा मान लो ये आपके पास हमने इक्वेशन बन के आ गई। आप खुद सोचो अगर x प्लस का y is equals to one है तो मेरा ख्याल ये होगा कि अगर, अ, y ज़ीरो भी हो गया तो x तो वन मिल रहा है ना आपको, अगर y ज़ीरो है तो x वन मिल रहा है आपको आई थिंक इधर, एंड x ज़ीरो तो आपको y वन मिल रहा है आई थिंक इधर। तो अगर यहाँ से आप एक लाइन ड्रॉ कर दोगे पैरेलल, मतलब ये गाइस ये पैरेलल बनाने के लिए मैं थोड़े से वेरिएशन कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है, बात समझ में आ गया। तो guys this is the line, um, I think, uh, y is equals to one minus का x, clear, y is equals to one minus का x। सिमिलरली गाइस आप यहाँ पे चीज़ों को बदल सकते हो, k को आपने रखा जस्ट एग्जांपल ज़ीरो, गाइस देखो अब आपकी मर्जी है, आप मल्टीपल चीज़ें रख सकते हो, अ, टू रखा, वन रखा, ज़ीरो रखा, तो ये x प्लस का y is equals to two हो गया। फिर केसेस बढ़ाते जाओ यार, एंड गाइस सिंपल सा लॉजिक है, जितना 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 आप केसेस बढ़ाते जाओगे गाइस उतना टूवर्ड्स राइट जाता जाएगा, ठीक है। जैसे भी गाइस वो पैरेलल जैसे आपको बनाना है, इसको थोड़ा सा और इधर कर देता हूँ, यस क्लियर गाइस। तो ये बन गया हमारी equation y is equals to two minus का x। गाइस मेरी बात आपको समझ में आ गई, बहुत इजी सी बात थी गाइस, कितना आसान, आ-, आसान कंसेप्ट है। अब यहाँ पे मेरे ख्याल से अगर आप स-, आप चीज़ों को समझ चुके हो कि एग्जाम में अगर आ जाए लेवल कर्व तो बनाना कैसे है, this is the level curve. And guys very very important thing कि डायग्राम ही नहीं बनाना, सिर्फ आपको ये केसेस भी समझाने हैं, एंड एटलीस्ट टू थ्री केसेस बना देना, दो तो कम से कम बनाओ, तीन चार ही बना दो तो कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है। तो गाइस ये जस्ट कंसेप्ट है, पेपर में तीन से चार नंबर का आता है ये, सब्जेक्टिव में भी ऑब्जेक्टिव में भी, तो गाइस उसी अकॉर्डिंग आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। एंड गाइस अगर मैं एग्जांपल मान लो एक और ले लेता हूँ, एक part that is z is equals to f x y is equals to root three minus x square minus y square, got it, that is three minus x square minus y square. And guys वही कंसेप्ट है, जस्ट आपको पता हो कहानी पूरी की पूरी। अब गाइस पूरी कहानी तो लिखूंगा नहीं, सीधी सीधे कंसेप्ट है आपके सामने दे रखा है, that is k which is equals to f x y and that's equals to three minus का एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर। एंड आप चाहो तो स्क्वायरिंग बोथ साइड कर सकते हो, देन आपको एक कंसेप्ट यहाँ पे मिल जाएगा। If you, uh, take square both side तो आपको मिल जाएगा थ्री माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का y square is equals to k का स्क्वायर। क्लियर?
अब आप गाइस इस इक्वेशन को देखो, ठीक है, देखो बात तो वही है बेसिक है तो इक्वेशन ऑफ अ सर्कल, लेकिन थोड़ा सा फॉर्मेशन में अलग होगा। एंड गाइस मैं, मैं आपको बार बार रिपीट यही कर रहा हूँ कि आपको एग्जाम में थ्री डी डायग्राम नहीं बनाने हैं, समझ रहे हो, थ्री डी डायग्राम नहीं बनाने हैं क्योंकि वो बन ही नहीं सकते टू, टू डी फिगर्स पे। तो गाइस आपको टू डी डायग्राम बनाना है, वो मैंने आपको गाइस यहाँ पे टेक्निक बता दी है। जस्ट लिखने का तरीका आप शायद समझ चुके हो, लिखना कैसे है इसको, दैट इज आप शायद इसको ऐसे लिख सकते हो, x square plus y square is equal to three minus k का स्क्वायर। अब यहाँ पे के की वैल्यू को वेरी कर दो, जैसे के की वैल्यू आपने सबसे पहले मान लो रखी रूट थ्री, तो पता है क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा x square plus y square is equal to zero. तो guys it's a point circle equation, ये डॉ, आगे डॉट, फिर आपने के को रखा एग्जाम्पल रूट टू, तो ये आ गया x square plus y square is equal to one, तो ये एक सर्कल आपको ऐसा मिल गया, समझ रहे हो। फिर आपने के को रखा वन, तो यहाँ पे आ गया x square plus y square is equal to two, तो ये आपको ऐसा है ऐसा मिल गया कुछ। मेरी बात समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर? तो क्या सारा गेम यहाँ पे आप के की वैल्यू को रखने का है। होप सो गाइस मुझे लगता है आपको आप, आप यहाँ तक चीजें समझ गए हो। क्लियर, बिंदास, बढ़िया। चलिए गाइस, तो गाइस यहाँ पे मैं आपको सिर्फ दो क्वेश्चन होमवर्क में दूंगा, ठीक है बेटा। एंड गाइस वो दो क्वेश्चन प्लीज आप करके मुझे चेक करा लीजिएगा। एक आपको बेसिक आइडिया पता लग गया है कि हमें यहाँ पे डायग्राम अगर बनाना हो टू डी लेवल का बनाना हो तो वो कैसे बनाएंगे हम लोग, ठीक है जी। तो जरा एक बार दो एग्जाम्पल आप दो, दो यहाँ पे गाइस एग्जाम्पल समझ लो, ठीक है, बस वो होमवर्क फॉर्म में। एंड गाइस प्लीज प्लीज मुझे आप इनका आंसर जरूर भेजिएगा, ठीक है। So f x y equals to x plus का टू वाई, ठीक है, एक्स प्लस का two y, and similarly f x y एक और हम रख लेते हैं यहाँ पर, that is x square plus two y square, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ मुझे, जो मेरा छोटा सा आपसे क्वेश्चन है, ये तो चलो मान लिया आपको पता लग गया इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ अ लाइन है, ठीक है, it's a family of line, ठीक है, लेकिन व्हाट अबाउट दिस, इसके बारे में क्या ख्याल आते हैं आपके? हाँ मैडम अच्छा, इसके बारे में आप क्या सोच रहे हो, ये क्या है, x square plus two y square, क्या इक्वेशन ऑफ अ सर्कल है? नो, अ बिग नो, नहीं है। क्या this is equation of ellipse, got it? आपको एलिप्स, क्योंकि देखो अगर सर्कल होता तो यहाँ पे, यहाँ पे टू नहीं होता, क्योंकि सर्कल में x square plus y square होता है, मतलब, मतलब जिसका सेंटर ओरिजिन है, मतलब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन होता है, समझ रहे हो। लेकिन यहाँ पे टू है, तो क्या this is equation of ellipse. और इक्वेशन ऑफ एलिप्स क्या होती थी अगर आपको याद हो, एक्स स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर वाई स्क्वायर अपॉन में b square is equals to one. तो कह दिया इक्वेशन ऑफ एलिप्स है। एंड मैं ये चाहूंगा कि गाइस आप इसका डायग्राम जरूर, जरूर बनाओ। टू डी में आपको पता है सर्कल की फॉर्म नहीं बनेगी, कुछ इस तरीके से फॉर्म बनेगी, क्लियर गाइस? तो गाइस, अ, मुझे लगता है हम हम, हम लोगों ने कुछ अच्छे क्वेश्चंस कर लिए, ठीक ठाक क्वेश्चंस कर लिए। तो गाइस आप प्लीज़ प्लीज़ एंड प्लीज़ एक बार इसको ज़रूर देखिएगा, ठीक है, एक बार ज़रूर इसको गाइस देखिएगा। और जो मैंने आपको भी होमवर्क क्वेश्चन दिया गया, इन होमवर्क क्वेश्चंस को प्लीज़ मुझे सॉल्व करके ज़रूर भेजिएगा। अगर नहीं भी आते होंगे तो गाइस तभी भी मुझे भेजिएगा, आधे अधूरे मैं एक बार चेक करूंगा कि गाइस आप कितना सोच सकते हो, कितना आप कितना ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं हम लोग हम लोग नेक्स्ट क्लास में with the new topic. Okay friends, have a nice day, thank you, bye bye, take care.